राखी का क्या महत्व होता है और इसका उद्देश क्या है? ये सारी चीजें बड़ा मार्केट वाला चक्कर बन गई हैं और कोई प्लास्टिक की चीजें यूज़ कर रहा है जिन पर वो चिंकिमिंग की चीजें लगी होती है और ये चाहिए कि एक प्राण प्रतिष्ठित किया हुआ धागा बाधा जाए क्योंकि उर्जा के इस तर पर इसे इस तरह तयार किया गया है कि ये आपके साथ कुछ खास चीजें करें इस धागे को तयार करने के लिए आम तोर पर हम बिना साइन फराइस किये गए, कॉटन के या एक रेशम के धागे का उप्योग करते हैं जो किसी रासाइन एक प्रक्रिया से ना गुजरा हो और हम कुछ विशेश तरीकों से इसे उर्जानवित करते हैं क्योंकि ये ऐसे पदार्थ हैं जो अपने में उर्जा को एक समय तक बना ही रख सकते हैं तो एसे लोगों को एक तरा से जोडने में और उनमें सुरक्षा और स्थर्था का ए खास भाव बनाने के लिए उप्योग किया जाता था But Raksha Bandhan, all these things have become very market-oriented stuff, everybody is trying a plastic, the chinky-minky stuff, you know, what's all, it's made of all kinds of things. No, these are supposed to be done. See, only the ritual has remained, the science has not remained, that's a problem. Over a period of time, we've carried the ritual but we've given up the science of it. So, let us say it so happened, stretching it to the limit. It so happened you are a surgeon, after a few generations you forgot why you do surgery. You just understand you have to cut up people. Then you better be in the pathology laboratory, isn't it? Even there you cut with a purpose, not simply cut up people.